सो हेलो एवरीवन, कैसे हो सबके सब। आपका जो DSEU का जितनी भी डेट्स थी अब वो फिर से चेंज कर दी गई है,
तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख।
राइट right, जितनी भी डेट्स थी यार उन सभी को बढ़ा दिया गया है। आज के इस वीडियो में पूरी तरीके से न्यू शेड्यूल की बात करेंगे जो अब एकदम फ्रेश शेड्यूल है आपका, राइट। आज ही अपडेट हुआ है यार, ये शाम को ही अपडेट आया है, तो इस वीडियो में पूरी तरीके से जानकारी प्राप्त कर लेंगे, राइट। तो स्टार्ट करते हैं यार वीडियो को। तो सबसे पहले अगर हम यार D S U dot A C dot in पे जाएंगे तो आपको इस तरीके का पॉपअप शो होगा जैसे आप वेबसाइट को खोलेंगे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं जितनी भी मेरिट लिस्ट है ऑफ अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज की, अब वो 19 तारीख को आएगा, राइट। 18 तारीख को नहीं आएगा यार, अब वो एक दिन और एक्सटेंड करके उसको 19 तारीख कर दिया गया है, राइट। तो अब 19 तारीख को आपका आएगा मेरिट लिस्ट, मतलब कि जो डिग्री प्रोग्राम्स कर रहे हैं उनका, राइट। अगर डिप्लोमा वालों की बात करें यार तो डिप्लोमा वालों का ये नया शेड्यूल आ गया है। इसमें डिप्लोमा एंड डिग्री प्रोग्राम दोनों के लिए है। इसमें आप देख सकते हैं ये 14 तारीख को, मतलब कि आज ही अपडेट आया है शाम को, ठीक है। इसमें यार डिप्लोमा वालों के लिए एंड डिग्री कोर्सेज के लिए अलग अलग डेट है। यहाँ तक हम कंफर्म कर चुके हैं। 11 तारीख तक हमारी सीटी की डेट्स आ गई थी, ठीक है। अब यहाँ पे यार कल आपका पार्ट टाइम डिप्लोमा और लेटर एंट्री के लिए जो डिप्लोमा वाले बंदे थे उन सभी का कल आएगा रिजल्ट, ठीक है। अब यहाँ पे डिग्री प्रोग्राम्स की बात करें, आप डिग्री प्रोग्राम्स का जो मेरिट लिस्ट आएगा मतलब अब वो 19 तारीख को आएगा, ना कि 18 तारीख को, राइट। एक दिन और बढ़ा दिया गया है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद अगर physical verification and document in the support of student claiming for the E C A, मतलब ये अंडर ग्रेजुएट, मतलब कि उनका जब कॉलेज अलॉट होगा, मेरिट लिस्ट निकलेगा यार उनका, जब उनका फिर उसके बाद जो फिजिकल वेरिफिकेशन होगा डॉक्यूमेंट के साथ, वो यार 20 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा, मतलब कि 19 तारीख के नेक्स्ट दिन ही 20 तारीख से ही स्टार्ट हो जाएगा एंड वो ट्वेंटी फिफ्थ तारीख तक चलेगा, ठीक है। वही first merit list of UG course after the physical verification document वो होगा यार 28 तारीख को, राइट। उसके 3 दिन के गैप के बाद यहाँ पे फिजिकल वेरिफिकेशन जब इन सभी का हो जाएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ट्वेंटी फिफ्थ तारीख तक डिग्री प्रोग्राम्स वालों का, उसके बाद इनका फर्स्ट लिस्ट निकलेगा कि किसको कॉलेज मिला या किसको नहीं मिला, राइट। फिर वहीं अगर डिप्लोमा वालों की बात करें यार, इनका जो Preference Filling है अभी तक चल रहा था, इनका 18 तारीख था लास्ट डेट Preference Filling का, लेकिन उसको भी एक्सटेंड कर दिया गया है यार 24 तारीख तक। आप, आप देख सकते हैं इस ये पूरा ऑलमोस्ट पूरा मंथ ले लेगा फर्स्ट राउंड के लिए ही, राइट। फिर फर्स्ट राउंड के लिए 24 तारीख तक अब इसका चलेगा। फिर उसके बाद यहाँ पे डिग्री प्रोग्राम्स वालों के लिए Preference Filling जो स्टार्ट होगी वो 19 तारीख से ही स्टार्ट हो जाएगी एंड वो चलेगी यार 2 अक्टूबर तक पूरा, ठीक है। मतलब कि पूरा महीना है ये आपके लिए, पूरा 19 तारीख से उसके बाद पूरी 2 अक्टूबर तक, ठीक है। फिर उसके बाद फर्स्ट अलॉटमेंट यार जब आपका होगा सीट, जब ये जो डिग्री प्रोग्राम्स के लिए एंड और डिप्लोमा प्रोग्राम्स के लिए जो भी रिजल्ट आएगा फर्स्ट राउंड का वो दोनों का सेम दिन ही आएगा। डिग्री प्रोग्राम्स वालों के लिए भी एंड डिप्लोमा प्रोग्राम्स वालों के लिए भी सात तारीख को आएगा, सात अक्टूबर को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे फिजिकल वेरिफिकेशन जो इसमें जिन सभी का नाम आएगा, जौन सा कॉलेज अलॉट होगा, उसमें यार फिजिकल वेरिफिकेशन एंड बाकी का जितना भी फीस पेमेंट है वो हो गया यार आठ तारीख को, मतलब कि एक दिन के बाद ही आठ अक्टूबर से लेके चलेगा ये थर्टीन अक्टूबर तक। फिर इसमें अगर बात करें इसमें यही डिग्री प्रोग्राम्स की तो वो चलेगा यार आठ तारीख से ही थर्टीन तारीख तक, वो चलेगा थर्टीन अक्टूबर तक। बस अभी तक यहीं तक आई है डिटेल। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं फिर seat allotment second and third round का ये आगे अनाउंस होगा, मतलब कि ये भी अभी तक श्योर नहीं है यार, क्योंकि देखो DSU अब ऐसा क्यों कर रही है, इसके पीछे रीजन है यार। देखो क्योंकि रीजन ये है यार, देखो कि फर्स्ट ईयर है DSU को एंड DSU को ये थोड़ा बहुत समझने में भी टाइम लग रहा है कि बच्चे किस प्रकार से एडमिशन ले रहे हैं एंड ट्रैफिक यार इतना बढ़ गया है, बच्चों का इतना डिमांड बढ़ गया है जिससे कि ये बताना मुश्किल हो गया है DSU को कि एग्जैक्टली हमारा होगा क्या, एडमिशन कब होगा। तो यार इसमें मान के चलो कि आपका अक्टूबर नवंबर पूरा मंथ चला जाएगा पूरा एडमिशन प्रोसेस में ही, तो आपका ऑलमोस्ट जनवरी से या दिसंबर के एंड से आपकी या दिसंबर तक आपका न्यू कॉलेज ओपन हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी तक फर्स्ट राउंड का ही डिटेल्स आई है, second round and third round का आगे कुछ नहीं आया है। स्पॉट राउंड का भी अभी तक डिटेल नहीं आया है, उसकी डिटेल बहुत ही जल्द आएगी। उसकी डिटेल के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जब भी आएगी डिटेल तो सबसे पहले आपको इस चैनल पे वीडियो जरूर मिल जाएगा, राइट। तो तब तक के लिए चलता है बाबा, take care, see have a great day. अगर कोई और डाउट हो नीचे कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलना यार। चलते हैं बाबा, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में शानदार टॉपिक के साथ। Bye bye.